दोस्तों, english की मजेदार दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये english की दुनिया रोमांच से भरी हुई है, लेकिन ये नटखट लेटर्स ना हमें बहुत सताते हैं, हमारी spelling mistake करवा देते हैं। लेकिन सच बताऊं, ये दिल के बहुत अच्छे होते हैं। अगर आपने इन लेटर्स के साथ एक बार दोस्ती कर ली ना, फिर आपको कोई परेशानी नहीं होगी। फिर चाहे आपके एग्जाम में spelling mistake पे कितने ही क्वेश्चन आ जाएं, आप आसानी से कर पाओगे। जैसे कि आप इस ई को जानते हो, ई को, हाँ ये नटखट सा ई, ये बहुत अच्छे दिल का है, ये दूसरों की मदद करता है। हाँ हाँ मैं सच कह रहा हूं। आपने कभी एक वर्ड पढ़ा के I T E kite? हाँ पढ़ा है सर, लेकिन इसके लास्ट में ई आ जाता है, बट पढ़ने में तो बोला ही नहीं जाता, काइट ही थोड़ी बोलते हैं, काइट बोलते हैं, है ना। तो फिर ये क्या करता है यहां पे बताता हूं। अगर इस ई को हटा दे तो क्या बना, के I T. ये क्या पढ़ा गया, किट। लेकिन जैसे ई लग जाता है तो किट का किट की आवाज क्या निकलती है, काइट। यानी ये आई को पावर दे देता है, अपने पड़ोसी को पावर दे देता है, ताकत दे देता है, है ना, कितने अच्छे दिल का। इसी तरह से कोई और वर्ड ले लो आप, टी ए पी को क्या पढ़ते हो, टैप पढ़ते हो। लेकिन जब ये ई साथ में लास्ट में लग जाता है तो क्या पढ़ा जाता है, टेप। यहां ये ए को पावर दे देता है, यानी अपने जो पड़ोस के पड़ोस वाला है ये उसको ताकत दे देता है कि वो जो लेटर है ना वो पूरी आवाज निकले, उसकी आधी आवाज ना निकले। एक और एग्जांपल देखो ना, सी यू टी क्या होता है, कट पढ़ा जाता है, लेकिन लास्ट में अगर ई लग जाए तो फिर यू यू को यू को ताकत आ जाती है, यू पूरा पढ़ा जाने लगता है, फिर पढ़ा जाता है क्यूट, है ना मजेदार। अब आप मुझे बताओ कि अगर मुझे आर ए टी इसमें ई लगाना हो तो क्या बन जाएगा, कमेंट में लिख के बताओ क्या ये वर्ड सही बनेगा कि नहीं। हाँ, अब आपको समझ में आ रहा है कि ई कितने अच्छे दिल का है। इसी तरह से ये सब ना बहुत अच्छे लोग हैं, मेरी इनसे बहुत अच्छी दोस्ती हो गई है, आज आपकी भी दोस्ती करा देता हूं। फिर चाहे कोई भी कंपेटिटिव एग्जाम में आप अपीयर होने जा रहे हो या कोई स्कूल एग्जाम है, spelling mistake की आपकी प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। दोस्तों मेरे बताए कुछ स्टेप्स हैं जो आप अगर फॉलो कर लोगे ना, फिर आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। So without any further delay let's get started. दोस्तों आज जो मैं आपको spelling सिखा रहा हूं ना, इससे आपके दो काम पूरे होने वाले हैं। एक तो आप spelling सीखने के बाद english के किसी भी वर्ड को रीड कर पाओगे, आपकी रीडिंग अच्छी होगी। दूसरा, आपके एग्जाम में, चाहे कंपेटिटिव एग्जाम हो या कोई भी एग्जाम हो, उसमें जो आपसे पूछा जाता है ना कि बताओ गलत spelling कौन सी है, बताओ सही spelling क्या होगी, उसे कैसे लर्न करना है, कैसे मैक्सिमम spelling को लर्न कर लेना है, वो भी मैं आपको टेक्निक सारी सिखा के जाने वाला हूं। तो आपका इस एक वीडियो से ना, एक वीडियो से आपके दो काम पूरे होने वाले, एक तीर से दो निशाने लगने वाले। और चलो ध्यान से देखते हैं, बड़ी मजेदार दुनिया है ये। अब सुनो ना मेरी बात, ये जो spelling के रूल्स होते हैं वो बने कैसे हैं, आपको जान के बहुत हैरानी होगी कि जो सेवेंटी परसेंट जो english की spelling है ना, वो रूल से ही चल रही होती है। इतने भी बुरे हालात नहीं है, वो तो थर्टी परसेंट है। थर्टी परसेंट भी कैसे है कि भाई प्रिंटिंग प्रेस खराब हो गई थी, गलत तरीके से छपाई हो गई थी, तो तब से वही spelling चलती हुई आ रही है जो कि गलत थी, लेकिन वो जब से चली आ रही है। या फिर कोई फ्रेंच वर्ड है, स्पेनिश वर्ड है, जर्मन वर्ड है, किसी और लैंग्वेज का वर्ड english के अंदर आ गया और वो वही वाली spelling अब तक कंटिन्यू हो रही है, इस वजह से ये झोलझाल हुआ हुआ है थर्टी परसेंट में। तो अगर हम सेवेंटी परसेंट रूल्स माइंड में रख ले किसी तरह से, तो तो हमारी spelling सही होने लगेंगी, हमारी रीडिंग सही होने लगेगी, प्रोनाउंसिएशन सही होने लगेगा। सही बात है कि नहीं? हाँ बिल्कुल सही बात है। रास्ता मिल रहा है, एक डायरेक्शन मिल रही है, हाँ मिल रही है डायरेक्शन। तो आओ चलो दोनों ही बातें आपको मैं तरीके से समझा देता हूँ, spelling के रूल्स बताता हूँ, प्रोनाउंसिएशन के रूल्स बता देता हूँ। दोस्तों एक इंपॉर्टेंट बात, हमने अभी तक क्या किया है, अभी तक हमने इतना पढ़ा हुआ है कि english के अंदर अल्फाबेट्स होते हैं, छब्बीस लेटर्स होते हैं, यानी छब्बीस आवाज़ें होती हैं। अब आपको सिर्फ छब्बीस आवाज़ें ही नहीं याद रखनी, इसके आगे की भी कुछ आवाज़ें होती हैं। वो कैसे बनती हैं सुनो, जब दो लेटर्स आपस में मिल जाते हैं उनकी भी कुछ आवाज़ें होती हैं। जैसे टी के साथ एच मिला तो इसके बाद या तो द में निकलेगी या फिर थ में निकलेगी। कोई वर्ड माइंड में आ रहा है? हाँ thanks, thanks कहा ना आपने, हाँ तो टी एच की आवाज़ से क्या निकली? थ में निकली। ऐसे टी एच ई, इसकी आवाज क्या निकलती है? द में निकलती है। टी एच का कोई और एग्जाम्पल आपके माइंड में कोई और वर्ड चल रहा है? कमेंट में बताओ ना मुझे अभी। इसी तरह से सी और एच अगर एक साथ होते हैं तो क्या होता है? सी एच अगर एक साथ हो ना तो इनकी आवाज पता है क्या निकलती है? या तो चा में निकल जाती है, क में निकल जाती है। जैसे चैप्टर है ना, chapter number one, chapter number two, ऐसे सी एच की आवाज और क्या निकलती है? क में ना। केमिस्ट्री, केमिस्ट्री आपने पढ़ा है, हाँ, तो यहाँ क में निकल जाती है। तो याद रखने की क्या चीज़ है कि सी एच साथ में हो ना तो माइंड में रखना है, या तो इनके पास च में निकल रही होगी या क में निकल रही होगी। मोस्ट ऑफ the times ये स्टार्टिंग में, वर्ड के स्टार्टिंग में अगर होंगे तब की बातें हो रही है मोस्ट ऑफ the time. जैसे चीप, हमने एक वर्ड सुना है, चीप है, बड़ा सस्ता है, है ना, घटिया है, तो इसकी भी आवाज़ च में निकल रही थी। चीयर्स, है ना, देखो बहुत सारे वर्ड्स अब आपके माइंड में आ रहे होंगे। तो पढ़ना आ रहा है, आ रहा है, थोड़ा बेसिक से ऊपर हो रहे हो, एडवांस लेवल तक जाएंगे, अभी बेसिक से स्टार्ट किया है। ऐसे ही अगर सी और के एक साथ होते तो क्या आवाज़ निकलती है? तो इनकी आवाज़ क में निकलती है, जैसे थिक हो गया, टिक हो गया, है ना, इस तरह के, पिक हो गया, बहुत सारे वर्ड आपके भी माइंड में आ रहे होंगे। लेकिन सी के याद रखने वाली क्या चीज कि क में इसकी आवाज निकल रही है। ऐसे डबल ओ एक साथ हो तो आवाज निकलेगी ऊ, डबल ई हो तो ई, ई और आई एक साथ हो तो भी ई, आई और ई एक साथ हो। अब इसमें क्या फर्क हुआ? ई और आई एक साथ, आई ई बात तो एक ही है। नहीं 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 नहीं, ई पहले आई बाद में, आई पहले ई बाद में, दोनों ही केसेस में आवाज कैसे निकलेगी? ई, ऐसे खींच कर पढ़ना है आपको, थोड़ा स्ट्रेस देना है। क्लियर हो गया? तो आवाज कैसे निकलेगी? खींच के निकलेगी, ई ऐसे करके, ऊ। याद आया? कुछ कॉमन बात है ना, मजा आ रहा है ना इतना? हाँ सर मजा आ रहा है। और सुनो, अगर कहीं पे T I O U S ये एक साथ इकट्ठे लगे हुए होते हैं ना, तो याद रखना इनकी आवाज क्या निकलेगी? शस में आवाज निकलेगी, जैसे कॉशियस, एम्बिशियस, इन्फेक्शियस। ऐसे ही अगर T I O U S की जगह C I O U S हो तो क्या आवाज निकलेगी? तो भी शस में निकलेगी। हाँ हाँ हाँ, तो भी शस में निकलेगी। जैसे कि डिलीशियस, प्रेशियस। लेकिन याद रखना कि सर कहाँ T I O U S वाला आएगा, कहाँ C I O U S, ये कैसे पता चलेगा? उसका एक रूल है छोटा सा, वो भी मैं आपको बाद में बता दूंगा। अभी मोटी मोटी अंडरस्टैंडिंग कर लो, थोड़ा थोड़ा बेस समझ लेते हैं, है ना। ऐसे T I O U N एक साथ हो, T I O N sorry T I O N एक साथ हो तो क्या होता है? इसकी आवाज शन में निकलती है। किसमें निकलती है? शन में। आपने देखा ये स्टेशन है ना, नेशन, है ना, प्रिकॉशन, इस तरह से। तो T I O U N भी क्लियर हो गया माइंड में, कहीं भी देखा ना तो पढ़ पाएंगे, आसानी से पढ़ पाएंगे कि शन में आवाज निकलेगी। क्लियर हो रहा है, थोड़ा थोड़ा क्लियर हो रहा है। हाँ, ऐसे ही ओ you ji H अगर आप देखो तो उसकी आवाज अफ में निकलती है, फा एक तरह से साउंड हो जाता है, जैसे रफ हमने देखा हुआ है, रफ कॉपी होती है ना, spelling क्या होती है, ओ you ji H होती है, तो रफ में हो गई। कफ हो गया एक वर्ड, है ना, इस तरह से याद रख लेना। क्लियर हो रहा है। एक S I O N, S I O N, इसकी आवाज क्या निकलेगी, इसकी आवाज जन में निकलती है। किसमें? जन, ना ही शन, ना ही जन, ना ही जन, ज और झा का मिश्रण है, ये मिक्सचर है, ठीक है। क्या निकलती है आवाज? जन। जैसे विजन, टेलीविजन होता है ना, टेलीविजन, कंफ्यूजन, है ना, तो ये जन में आवाज निकलती है। क्लियर हो पा रहा है? इतना क्लियर हो पा रहा है? ये मोटी मोटी बातें थी, इनके अलावा भी बहुत बातें हैं, लेकिन ये मोटी मोटी इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंट चीजें हैं जो आपको पता होनी चाहिए अगर आप अपना प्रोनाउंसिएशन, spelling mistake, इन सबको ठीक करना चाहते हो। दोस्तों स्पेलिंग्स याद कैसे करें? आपको spelling जो एग्जाम में आपसे पूछी जाती है कि बताओ सही spelling है कि नहीं, बताओ गलत spelling कौन सी है, वो कैसे याद करें कम समय में, कम टाइम में, उसका तरीका सुनो, बड़ा बच्चों वाला तरीका लेकिन बड़ा मजेदार है। आप इस वर्ड को क्या पढ़ोगे? हाँ हाँ क्या पढ़ोगे? आ, सर हमने ये वर्ड पढ़ा हुआ है, इसको पढ़ते हैं कर्नल। क्या पढ़ते हैं? कर्नल। नहीं नहीं नहीं, आप कर्नल मत पढ़ो, इसको पढ़ो कॉलोनेल। हाँ हाँ इसको पढ़ो कॉलोनेल। इससे फायदा क्या भाई? इससे बड़ा फायदा है। आपको पता है, मुझे पता है कि ये कॉलोनेल है, हम कॉलोनेल पढ़ रहे हैं इसको। बाहर किसी को थोड़ी बताना है कॉलोनेल है, बाहर सबके सामने कर्नल ही पढ़ लेना, क्या दिक्कत है। लेकिन कॉलोनेल पढ़ने से क्या फायदा होगा कि कल को आपको अगर लिखना पड़ेगा ना तो आपके माइंड में कॉलोनेल ही है, आप कॉलोनेल ही लिखोगे, यानी आपकी spelling mistake फिर नहीं होगी। इस तरह से कोई वर्ड है, मान लो प्रेशियस वर्ड आपको याद नहीं होता तो इसको पढ़ लो ना, प्रीसियस पढ़ लो अपनी अपने वर्ड में, जैसे आपको याद हो जाए वैसे पढ़ लो, कोई दिक्कत ही नहीं है। ऐसे ही एक वर्ड होता है जिसे बच्चे बहुत ज़्यादा गलती करते हैं, जैसे डिटरमाइनर, क्या पढ़ते हैं? डिटरमाइनर पढ़ लो, डिटरमाइनर होता डिटरमिनर है, लेकिन डिटरमाइनर पढ़ लो, कोई बात नहीं, एम के बाद आई तो याद रह जाएगा ना। फिर इससे फायदा क्या होगा, ये करने से आपको, ये टेक्निक फॉलो करने से फायदा ये होगा कि आप कम समय में जल्दी से spelling याद कर लोगे। आप प्रोनाउंसिएशन के हिसाब से spelling को लर्न करना बंद कर सकते हो। क्यों? क्योंकि आपको एग्जाम में ज्यादा मार्क्स लाने हैं, सिंपल सी बात है, स्मार्टनेस है ये, इसमें क्या गलत है। लेकिन किसी को बताना मत, चुपचाप से अपना क्या करो, जो भी वर्ड आपको डिफिकल्ट लगे उसकी जो भी आपको spelling लग रही है, जैसे फॉर एग्जाम्पल साइकोलॉजी की आपको spelling याद नहीं हो रही तो आप ऐसे याद करो पी साइचोलॉजी, ऐसे याद कर लो। गूगल को भी जूजल पढ़ लो, मैं तो गूगल को जूजल ही बोलता हूं, सच में सच बोल रहा हूं, मैं गूगल को जूजल बोल देता हूं, याद रह जाता है, क्या फर्क पड़ना है, ठीक है। तो आप ये टेक्निक फॉलो करो, जो भी डिफिकल्ट वर्ड आपको लग रहा है उसको अपने वर्ड में जिस तरह से आप बोल रहे हो ना उसी तरह से आप लिख रहे होते हो। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहा हूं मैं कि हम जो बोलते हैं ना अपने अपनी जो हमारी लैंग्वेज जो मुंह पे जबान पे टंग पे आता है, वैसा ही हम उतारते हैं कॉपी के अंदर, वैसा ही हम लिखते हैं। तो अगर आप spelling वाइज ही बोलोगे, spelling वाइज ही उतार दोगे, आपकी spelling mistake की एग्जाम वाली प्रॉब्लम यहीं खत्म हो जाएगी, महीना भर नहीं लगेगा और बड़े से बड़े डिफिकल्ट डिफिकल्ट वर्ड आप ठीक से याद रख पाओगे, उनकी spelling आपकी सही हो जाएगी। मैं जानता हूं मेरे बहुत से साथी वो भी हैं जो ये वीडियो इसलिए देख रहे हैं क्योंकि उनके एग्जाम में, जो उनका गवर्नमेंट एग्जाम है या स्कूल एग्जाम है, उसके अंदर spelling mistake के क्वेश्चन आते हैं। ठीक है बच्चों, आपको क्या करना है मेरे प्यारे दोस्तों, आप ना कॉमन जो spelling mistakes होती हैं उन वर्ड्स को अच्छे से दस पंद्रह बीस बार पचास बार देख लेना, उन्हीं में से ज्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्योंकि english में इतने ज्यादा कोई टफ स्पेलिंग्स नहीं होते, ऐसे टफ spelling वर्ड्स नहीं होते जो कॉमन कॉमनली एग्जाम में पूछे जाएं, ज्यादातर रिपीट ही हो रहे होते हैं। अच्छा, ये वर्ड्स मैंने आपके लिए भी यहाँ भी उतार दिए हैं, यहाँ से भी देख लेना, टेलीग्राम पे ये पीडीएफ भी मिल जाएगी। ठीक है, तो यहाँ से भी एक बार नज़र दौड़ा लेना, एक बार आंखों के नीचे से निकाल लेना, ताकि आपको याद रह जाएंगे। फिर ना आपको एक माइंडसेट तैयार हो जाएगा कि यार ज़्यादातर spelling mistake इन्हीं में होती है, इनके अलावा ज़्यादा कोई ऐसे वर्ड नहीं है जो आसमान से उतर के आए हैं। अब मैं आपको साथ ही साथ कुछ ऐसे कॉमन रूल्स जो होते हैं english की spelling के, वो भी करा देता हूं, क्या टेंशन वाली बात है। तो इससे आपका प्रोनाउंसिएशन भी सही हो जाएगा, रीडिंग भी अच्छी हो जाएगी और जो spelling की मिस्टेक है वो तो सही हो ही जाएगी। तो आइए अब देख लेते हैं क्या है वो रूल्स spelling के जो सबसे ज्यादा मजेदार हैं, आसान है और इस्तेमाल होते हैं। दोस्तों आइए कुछ ना spelling रूल्स को समझ लेते हैं, छोटे छोटे रूल से स्टार्ट करते हैं। ठीक है, एक चीज तो माइंड में क्लियर रखना कि बहुत कम ही ऐसा होगा कि english के किसी वर्ड में तीन, क्या कहा मैंने कि बहुत कम ही ऐसा होता है कि english के किसी भी वर्ड में तीन कॉन्सोनेंट एक साथ हों, यानी ए ई आई ओ यू के अलावा जितने भी हमारे लेटर्स हैं वो एक साथ इकट्ठे होते हैं, ऐसा बहुत कम होता है। तो याद रख लेना वहां कहीं ना कहीं ई आ सकता है, कहीं ना कहीं ए आएगा। ये चीज माइंड में जिसने रख ली ना उसको spelling रूल रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। फॉर एग्जाम्पल बस, बस आपने सुना है ना, बस जो बहुत सारी बड़ी बस होती है, अगर मुझे एक से ज्यादा बस बनानी होती है, एक से ज्यादा बस कहना होता है तो उसका प्लूरल बनाना होता है, तो मैं क्या करता हूँ, मैं क्या करता हूँ उसके साथ ना एस जोड़ देता हूँ, एस जोड़ देता हूँ ना। तो अब बस के साथ अगर मैं एस जोड़ दूंगा तो क्या बन जाएगा, कुछ भी नहीं बनेगा, बस हो जाएगा। ठीक है, तो मैं इसके साथ क्या लगाऊंगा, ई एस जोड़ दूंगा। अब रूल सुनोगे, रूल कहता है कि अगर कोई नाउन है और आपको, यानी कोई वर्ड है, कोई वर्ड है और आपको उसको प्लूरल बनाना है, उसको प्लूरल बनाना है और उसके आखिर की आवाज में या तो सा की आवाज आ रही है या चा की आवाज आ रही है, जैसे बस में सा की आवाज आई, चर्च इसके अंदर चा की आवाज आई, तो इसके साथ ना ई एस आ जाता है। और अगर लॉजिक भी लगाऊं मैं तो भी ई एस तो मुझे लगाना ही पड़ रहा है। चर्च के साथ सिर्फ एस लगाओ तो क्या बनेगा, चर्च, कुछ बनेगा नहीं। चर्चेज अगर मुझे कहना है तो साथ में इसकी आवाज आ रही, अ की आवाज आई, तो मुझे ई लगाना ही था, हल्की सी ई की आवाज आई ना चर्चेज, तो ई लगाना ही था। तो ये एक एक जिसे कहते हैं सो कॉल्ड रूल बना हुआ है। ऐसे बॉक्स, बॉक्स, बॉक्स के साथ भी अगर एक एस जोड़ोगे तो क्या बन जाएगा, बॉक्स। नहीं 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 नहीं, ई एस जोड़ना पड़ेगा हमें, इसीलिए तो क्या बन गया, बॉक्सेस बन गया। लेकिन अगर कोई ऐसे वर्ड है जिनके साथ में ऑलरेडी एक ई लगा हुआ है और उनका प्लूरल बनाना है तो कैसे बनाओगे, कैसे बनाओगे, कोशिश करो। जैसे फेस, चेहरे को बोलते हैं ना, पहले से ही एक ही लगा हुआ है, तो क्या डबल ही लगा दोगे, एक और ही लगाओगे, ई एस बनाओगे? नहीं नहीं, इसका अगर मुझे प्लूरल बनाना हो, एक से ज्यादा फेस कहने हो, मुझे फेसेस बोलना हो, तो इसमें मैं एक से ज्यादा ई नहीं लगाऊंगा, एक ऑलरेडी ई लगा हुआ है, एस लगा दूंगा, फेसेस हो जाएगा। ऐसे ही जज था तो जजेस बन जाएगा, बेस एक वर्ड है तो बेसिस हो जाएगा, ठीक है, लूज एक वर्ड है, लूजेस हो जाएगा, तो सिर्फ एक एस आ जाएगा। तो इसमें बहुत बड़े spelling रूल्स नहीं लगे हुए थे, लॉजिक था। लॉजिक ये कहता है कि आप ना आप ना कभी भी ना तीन या या तीन या दो जो एक साथ वो आ जाते हैं, आपके कॉन्सोनेंट आ जाते हैं, उनकी आवाज नहीं निकाल सकते, ये बहुत इलॉजिकल सा साउंड करता है, आपको ई लगाना ही पड़ेगा, और यही लॉजिक मैंने इसमें लगाया, ठीक है। अच्छा दोस्तों, अगर मुझे किसी ऐसे वर्ड का प्लूरल बनाना है जिसके आखिर में वाई आया हुआ है और उससे पहले कॉन्सोनेंट है, जैसे कि अपॉर्चुनिटी, अपॉर्चुनिटी एक मौके को बोलते हैं ना, है ना। अब मुझे बोलना अपॉर्चुनिटीज एक से ज्यादा बनाने हो तो इसकी spelling क्या होनी चाहिए? रूल ये कहता है कि कभी भी ऐसी सिचुएशन हो कि जो वर्ड है जिसका आप प्लूरल बनाना चाह रहे हो उसके लास्ट में वाई है और उससे पहले कोई कॉन्सोनेंट आया हुआ है, तो आप वाई को पहले हटा दो, पहली फुर्सत में कहो निकल, उसको हटा दो, और उसको हटा के क्या लिख दो, आई लगाओ और साथ में फिर ए एस ई एस लगा देना, जो ई एस हम पहले से लगाते आ रहे हैं। तो अपॉर्चुनिटीज की spelling क्या हो जाएगी, लास्ट में टी आई ई एस हो जाएगा। ऐसे ही बेबी, बेबी में भी तो यही सिचुएशन बन रही है ना, लास्ट में वाई आ रहा है तो वाई को तो हटाना ही हटाना है, वाई को हटा दो और साथ में आई ई एस लगा दो, बेबी का क्या बन जाएगा, बेबीज बन जाएगा। रिप्लाई, रिप्लाई का क्या बन जाएगा, रिप्लाईज बन जाएगा। इस तरह के ये जितने भी वर्ड्स होंगे ना उसमें यही करना है, बस ध्यान से देखना, लास्ट में अगर वाई है प्लूरल बना रहे हो तो वाई को हटाओ, आई को लाओ, ई एस जोड़ो, बात खत्म। दोस्तों बहुत सारे ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनके आखिर का जो लेटर होता है वो या तो बी होता है, डी होता है, जी होता है, एल होता है, M N P R T, इनमें से कोई एक होता है, ठीक, समझ रहे हो ना, यानी कॉन्सोनेंट लेटर ही होता है, और उन कॉन्सोनेंट में भी कौन सा ज्यादातर होता है वो मैंने आपको बताया, ठीक है। तो उन लेटर्स के साथ जब हम ई डी लगा रहे होते हैं, ई आर लगा रहे होते हैं, ई एस टी लगा रहे होते हैं, यानी उनकी कंपेरेटिव डिग्री बना रहे होते हैं या फिर वर्ब की फॉर्म बदल रहे होते हैं उनकी, तब हम ना वो जो लेटर जिस पे खत्म हो रहा होता है ना वो, जैसे फॉर एग्जाम्पल सिट था तो सिट पे कहाँ पे खत्म हुआ, टी पे खत्म हुआ ना, तो अब हम इसको डबल कर देते हैं। क्या कर देते हैं, डबल कर देते हैं। अगर मुझे सिट को I N G जोड़ना है सिट के साथ तो मैं क्या करूंगा, सिट और एक और टी लगाऊंगा, फिर सिटिंग लिखूंगा। ऐसे ही रब, रब करना किस चीज को रगड़ने को बोलते हैं ना, रब कर देना, तो इसमें भी बी, लास्ट में बी आया ना। अगर मुझे इसके साथ ई आर लगाना हो, रबर बनाना हो इसको, तो भी डबल बी कर दूंगा, ठीक है। ऐसे होप, होप को अगर मुझे ई डी जोड़ना हो तो ई डी सिर्फ ऐसे नहीं जुड़ जाएगा, हॉप्ड हो जाएगा, हॉप्ड हो जाएगा, H O double P E D हो जाएगा, ठीक है। तो ये एक रूल है और ये इस तरह का रूल है कि मोस्ट ऑफ the cases में आपको बस माइंड में रखना है कि यार ऐसा भी हो सकता है, क्योंकि बहुत ज्यादा ऐसे वर्ड्स हैं जिनमें डबल कॉन्सोनेंट बन जाते हैं। अगर कहीं पे आप इस तरह का कोई वर्ड देखो ना तो आप माइंड में क्लिक करो क्या यार डबल होना चाहिए था कि नहीं, इस तरह से ना आप मिस्टेक जो है, spelling mistake जो है उसको पकड़ सकते हो। जो जो मैंने आपको लेटर्स बताए, कॉन्सोनेंट बताए, वहां ध्यान देने की जरूरत है और कुछ भी नहीं। अच्छा, ये बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है, इसमें ज्यादा सोचने की आपको जरूरत पड़ेगी नहीं। वैसे जैसे स्विम मतलब क्या होता है, तैरना, ठीक है। अगर मुझे इसके साथ I N G जोड़ना हो तो स्विमिंग बन जाएगा ना, तो क्या एक और एम आएगा? हाँ आएगा, स्विमिंग में एक और एम आ जाएगा। इस तरह से थिन, थिन मतलब होता है पतला, इसके साथ मान लो ई आर जोड़ना है, थिनर बनाना है मेरे को, इसको थिनर बोलना है ना, जो थिन करने वाला हो, ये वर्ड बनाना है थिनर, तो क्या एक और एन आएगा? पता नहीं मुझे, आप मुझे बताओ कमेंट करके, देखते हैं कितना समझ में आ रहा है आपको। अब जरा इस नटखट ई की बात कर लेते हैं। ये ई बहुत सारे वर्ड्स के आप लास्ट में देखोगे। अब कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनके साथ ना हम सफिक्स लगाते हैं। सफिक्स क्या होता है? किसी वर्ड के लास्ट में जुड़कर उसका मीनिंग बदल देता है, एक नया वर्ड बना देता है, उसको बोल देते हैं सफिक्स, है ना। अब आपको याद क्या रखना है, कोई ऐसा वर्ड है जिसके लास्ट में ई लगा हुआ है, खामा खा में ई लगा हुआ है, अब ई लगा हुआ है लेकिन उसके साथ ना हम कोई ऐसा सफिक्स जोड़ रहे हैं, ऐसा कुछ दो या तीन अक्षरों का शब्द जोड़ रहे हैं जो उसका मीनिंग बदल देगा और जिसकी शुरुआत वोवेल से हो रही है, यानी ए ई आई ओ यू से हो रही है, तब क्या होगा? तब ये जो ई है ना हट जाएगा। कैसे? जैसे कि मैंने आपसे कहा note, N O T E note था, नोट करना, नोट। अब मैंने साथ में इसके एबल जोड़ा, एबल में ए एक वॉवेल है कि नहीं? बिल्कुल है, पहली कंडीशन फुलफिल। दूसरी कंडीशन, क्या एक सफिक्स है? हाँ ये सफिक्स है। तो क्या जब मैं इसको पूरे को मिला दूंगा तो उसमें ई हटना चाहिए? बिल्कुल हटना चाहिए। वर्ड क्या बन जाएगा? नोटेबल, और इसकी spelling में, उसकी spelling में ई खत्म हो जाएगा। समझ में आया कि नहीं? बिल्कुल। इसी तरह से कोई वर्ड है फेम, फेम, फेम में मैं ओ यू एस जोड़ना चाहता हूं, सेंटेंस क्या बन जाएगा, वर्ड क्या बन जाएगा, इनफैक्ट फेमस बन जाएगा, लेकिन एम के बाद का जो ई था वो अब हट जाएगा, गायब हो जाएगा, क्योंकि रूल क्या कह रहा है कि भाई वर्ड के लास्ट में ई है और बाद में जो तुम सफिक्स जोड़ रहे हो वो वॉवेल होना चाहिए, ए ई आई ओ यू से शुरू होना चाहिए, तो वो ई जो पुराना वाला था उसको हटा दो। अच्छा, ये तो थी किताबी बातें, रूल की बातें, अब मैं आपको अंदर की बातें बता देता हूं। ये जो ई होता है ना, ये जो ई होता है ना, ये हटता क्यों है, क्यों हटा देते हैं इसको? बच्चों जरा गौर करने की कोशिश करना, अगर ये ई लगा रह जाता तो वर्ड क्या बनता? फॉर एग्जाम्पल अगर फेम में ओ यू एस जोड़ देते और ई भी लगा देते तो ई और ओ एक साथ हो जाते, जिनका अपने आप में कुछ और साउंड निकलने लगता। उस साउंड को बचाने के लिए, रोकने के लिए हमने ई और ओ को एक साथ नहीं होने दिया। ऐसे ही अगर नोट के साथ एबल लग जाता तो ई और ए की आवाज ना एक ई में निकलती है, एक ई में निकलती है। जैसे आपने देखा भी है सी, सी किसी को जो समुद्र होता है, सी वाला जो सी होता है उसमें एस ई ए वर्ड होता है, है ना, ये spelling होती है, है ना। तो उसमें क्या होता है, ऐसे वीक हो गया, वीक में भी डब्ल्यू ई ए, तो ई के बाद ई में खींच के निकल जाती है, तो ये आपस में ना एक केमिकल लोचा हो जाता है इनका। तो ई और ए को हम एक साथ नहीं रखना चाहते थे क्योंकि उसका जो वर्ड का प्रोनाउंसिएशन था वो बिल्कुल बदल जाता, फिर वो नोटेबल नहीं बनता, वो क्या बन जाता, नोटीबल। <laughs> समझ पाए हो? तो ये ई को हटाने की जरूरत हमें इसलिए पड़ी क्योंकि फिर इसका ना कुछ अलग ही मीनिंग निकल जाता, कुछ और अलग ही इसका एक रिएक्शन हो जाता। अच्छा, हर वर्ड के केस में ऐसा नहीं है, कुछ spelling दूसरे वर्ड्स की थी, दूसरी लैंग्वेजेस की थी, इसलिए वो तो झुकी तो रह गई, लेकिन मैक्सिमम केसेस में ये रूल अप्लाई होता है। जैसे ट्रूली एक वर्ड था, ट्रू था, लास्ट में ई था, एल वाई जोड़ा, एल जबकि कोई वॉवेल भी नहीं था, फिर भी इसका ई हट गया, क्योंकि यू और ई मिलके कुछ ना कुछ करते गड़बड़, इसलिए हमने इसका ई हटाया और ट्रूली कर दिया। अच्छा आप मुझे एक बात बताओ, अगर हेट जो वर्ड है, एच ए टी हेट, इसके साथ अगर ई डी जोड़ दिया जाए तो इसकी spelling क्या बनेगी? कमेंट करके बताओ मुझे अभी के अभी। और सुनो एक और मजेदार लॉ भी है, लॉजिक भी है, सब कुछ है इसके अंदर। दोस्तों आपने बहुत बार सुना होगा एक वर्ड अचीव, आपने एक वर्ड सुना होगा रिसीव, दोनों में ही ना बीच में ई की आवाज आ रही है, लेकिन एक की spelling में तो बीच में ई आई है और दूसरे के आई ई है। ये क्या फंडा है? ये फंडा बड़े मजेदार है, याद रखना। जब भी कोई ऐसा वर्ड हो जिसके बीच में ई खींचने की आवाज आए तो वहां पे हम ई आई लगा के या आई ई लगा के उस वर्ड को बनाते हैं, उसकी spelling बन जाती है। लेकिन लॉजिक ये है, रूल ये कहता है कि जब इस तरह के वर्ड से पहले, इस ई की आवाज से पहले, इस ई साउंड से पहले जो हमारा लेटर हो वो सी हो, वो लेटर अगर सी हो तो तो भाई ई आई लगा देना, अदरवाइज आई ई लगा देना। जैसे कि रिसीव, सीव, सा आया था ना, यानी सी आया था ना, तो यहां पे क्या आ जाएगा, ई आई आ जाएगा। परसीव, डिसीव, इन सब में देखोगे तो सी पहले था इसलिए हमने ई आई लगाया। लेकिन अगर मैं बोलूं नीस, अब नीस में तो सा की आवाज ही नहीं है। मैं बोलूं डीजल, इसमें तो सा की आवाज ही नहीं है, इसलिए इसके अंदर आई ई spelling इस्तेमाल की गई। अब आप मुझे बताओ इस वर्ड की spelling क्या होगी? वर्ड है कंसीव, इसकी spelling जरा आप मुझे बता दो कमेंट में, मैं समझ जाऊंगा कि आपको ये रूल अच्छे से क्लियर हो गया है। मैं आगे बढ़ जाता हूं। दोस्तों मैंने आपसे कहा था ना कि ये जो ई होता है ये बड़ा हेल्पफुल होता है, दूसरों की बड़ी मदद करता है। आओ थोड़े से और इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। हमने एक वर्ड सुना हुआ है फैट, बोलते हैं ना इसके अंदर बहुत फैट है, लेकिन अगर इसके लास्ट में ई लगा दोगे तो ई क्या करता है, अपने पड़ोस के जो पड़ोस वाला होता है उसको बहुत ताकत दे देता है, पावर दे देता है। तो इसके अंदर फैट में ए को पावर मिली मिलनी चाहिए थी ना, ए पड़ोस का पड़ोसी हो गया, तो ये क्या पढ़ा जाएगा, ए यानी फेट। ऐसे ही अगर कोई वर्ड है हैट, सर पे हैट ओढ़ते हैं, लेकिन लास्ट में ई लग जाएगा तो अब भी ए को पावर मिल जाएगी, क्या पढ़ा जाएगा, हेट। है ना मजेदार। तो याद रखिएगा, बहुत आसान सी बात है कि अगर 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 ई लास्ट में लगा हुआ है, साइलेंट है, तो हो सकता है वो जो उसका तीसरा लेटर होगा ना, जो तीसरा लेटर है वो उसको पावर दे रहा होगा, वो लेटर जो है वो अपने पूरे जोश और खरोश में आके जो भी उसका जो उसका साउंड होता है वो पूरा निकलने लगेगा। फिर इतना याद रखना है, रख पाओगे? बिल्कुल उम्मीद है रख पाओगे। अब बात करते हैं सी की। सी के बारे में मैंने आपको कुछ अच्छी अच्छी बातें बताई थी कि जो सी होता है कभी तो सा पढ़ा जाता है, कभी तो का पढ़ा जाता है, अरे क्या करें। अब सुन लो, अगर सी तब आ रहा है, मैंने क्या कहा, सी तब आ रहा है जब उसके बाद उसके बाद ई आई और वाई हो। मैंने क्या कहा कि सी लगा हुआ है और उसके बाद ई आई और वाई हो, तब तो इसकी आवाज सा में निकलेगी, अदरवाइज कहां में निकलेगी। अच्छा जी, ऐसे कैसे? जैसे सिटी है, सिटी, सी के बाद क्या आया, आई आया ना, हाँ ई आई वाई में से आई आ गया, तो अब इसके बाद क्या निकले, सा में निकले सिटी।
सेंचुरी, सेंटर, है ना। लेकिन अगर सी के बाद कोई और आ गया, ई आई वाई से अलग ए लगा देते हैं, सी ए टी कैट, और क्या हो गया, कैडबरी, कैडबरी डेयरी मिल्क आती है ना वो, है ना, ऐसे ऐसे ही कैंट, है ना, ऐसे ही कैलिबर, है ना। कोई भी वर्ड उठा लोगे आप और कोई भी इसके बाद अगर लेटर आ रहा है तो उसके बाद किसमें निकल रही है, का में निकल रही है। मजा आ रहा है कि नहीं? रीडिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से आसान लग रहा है कि नहीं? बिल्कुल लग रहा है। अच्छा, आप इसे सेरेमिक पढ़ोगे या फिर कैरेमिक पढ़ोगे? आप मुझे कमेंट करके बताओ कि सेरेमिक सही है, यस और नो, ये मुझे बता दो, मैं समझ जाऊंगा कि आपको कितना समझ में आ रहा है। दोस्तों आइए अब आगे बढ़ते हैं। दोस्तों अगला काम आपको ये करना है कि कुछ होमोनिम्स होते हैं। होमोनिम्स का मतलब ऐसे वर्ड जिनकी spelling ऑलमोस्ट सेम होती है, जिनका प्रोनाउंसिएशन भी ऑलमोस्ट सेम होता है, लेकिन वो फिर भी अलग होते हैं। तो आपको उनकी एक लिस्ट मैं आपको दे दूंगा, टेलीग्राम पे मिल जाएगी, वो जरूर देख लेना, क्योंकि जो एक बार नजर डाल लोगे ना तो वो spelling ना याद रह जाएगी फिर कि अच्छा ये वाला वर्ड भी सही है, ये भी सही है। क्या पता आप गलत कर दो, आप सोचो नहीं नहीं ये वाली spelling तो गलत ही होगी, ऐसा नहीं होता। कभी कभी spelling में हल्का फुल्का डिफरेंस होता है लेकिन वो वर्ड भी करेक्ट होता है, ठीक है। तो इतना ये काम जरूर कर लेना। एक्सेस, एक्सेस आपने बहुत सारे सुने होंगे, ऐसा मैं यहाँ पे पूरी लिस्ट कराऊंगा, वीडियो बड़ी लंबी हो जाएगी, वो किसी और दिन किसी और वक्त मैं आपके लिए अलग से होमोनिम्स की वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो ये काम जरूर करना, ये बड़ा इफेक्टिव रहेगा, बड़ा मजा आएगा आपको। दोस्तों english के अंदर बहुत सारे ऐसे वर्ड्स भी होते हैं जो बहुत कॉमन है, जिनके अंदर कुछ ऐसे लेटर्स हैं जो साइलेंट हैं, लेकिन वो बच्चे समझ नहीं पाते, उनकी spelling में मिस्टेक कर जाते हैं। जैसे एक वर्ड है डाउट, डाउट ही ऐसा वर्ड है जिसके अंदर बी आता है लेकिन पता नहीं है। नो, नो में शुरू में के आता है, पता नहीं है। तो इस तरह के बहुत सारे वर्ड्स हैं। एक बार ना कॉमनली, जो कॉमनली मिस्टेकन ऐसे वर्ड्स हैं जिनमें बच्चों को डाउट हो जाता है, साइलेंट वर्ड्स हैं, साइलेंट लेटर्स हैं इनफैक्ट उनके अंदर, वो लिस्ट भी आप एक बार ना नज़र ज़रूर मार लेना। जैसे वेडनेसडे बोलते हैं हम, जबकि वेंसडे होता है, हमें पता नहीं है, ठीक है, साइलेंट होता है। ऐसे ही घोस्ट बोलते हैं जो कि गोस्ट होता है, spelling वाइज तो करेक्ट हो जाते हैं लेकिन रीडिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से हम गलत हो जाते हैं, वो गोस्ट कहलाता है। तो वो लिस्ट भी आपको दे दूंगा, आप टेलीग्राम ग्रुप पे देख लेना, मेरे पास नहीं देखना चाहते कहीं और से देख लेना, जहां से भी आपको मिल जाए ऐसे साइलेंट वर्ड, साइलेंट लेटर वाले वर्ड्स, वो जरूर नजर मार लेना। ज्यादा नहीं होते हैं, कम ही होते हैं, कॉमनली तो जो इस्तेमाल होते हैं कम ही होते हैं। इससे ना आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा, जो आप मिस्टेक करने जा रहे होते हो ना वो मिस्टेक नहीं करोगे। कोई डाउट आता है इंस्टाग्राम पे मुझसे पूछ लो, जुड़ जाओ, कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है, हम आपके लिए हमेशा अवेलेबल हैं। वीडियो कैसी लगी लाइक करके मुझे जरूर बताना, दूसरों तक भी पहुंचाना भाई, अच्छी वीडियो है, मजा आया हो तो एंजॉय किया हो तो शेयर करने में बुराई नहीं है। आपने आज तक इतना वीडियो को शेयर किया, हमें इतना बड़ा परिवार आपने बना के दिया है, तो आगे भी आप इसी तरह से हमारे साथ जुड़े रहेंगे इस उम्मीद में छोड़े जाता हूँ। किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए मुझे ज़रूर बता दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे सब्सक्रिप्शन बटन को प्रेस करें, हमारे परिवार का हिस्सा बने। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बने रहें Dear Sir के साथ।